राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्रावध्योकी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धुनी कारेक्रमों की शंखला क्या है हमारे चारों ओर क्या है हमारे चारों और भूगोल शिक्षण के कारेक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तुत है उच्चतर माध्यमिक कक्षा के छात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारेक्रम NCERT दोरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है ओद्योगिक समूहन गुजरात ओद्योगिक प्रदेश इस प्रदेश का केंद्र एहमताबाद और वडोदरा के मथ्य में है लेकिन इस प्रदेश का विस्तार दक्षुन में वलसाड और सूरत से लेकर पश्ची में जामनगर तक है इस प्रदेश का विकास भी सन 1860 में सूती वस्त्र उद्योग के विकास की साथ जुड़ा है सूती वस्त्र उद्योग की अवनती होने के बाद ये वस्त्र उद्पादन का महतुपून प्रदेश बन गया है इस प्रदेश के उद्योगों को दोहरा लाब मिला है एक तो ये एक कपास उद्बादक शेत्र में हैं, दूसरी ये घने आबाद गंगा के मैदान के विशाल बाजार की निकटता का लाव उठाता है तेलक शेत्रों की खोच के बाद से यहां अंकलेश्वर, वडोधरा और जामनगर के आसपास विविद प्रकार के पेट्रो रसायन उद्ध्योग विकसित हो गए हैं कांडला पत्तन से इस प्रदेश के तीवर विकास में बहुत सहयोग मिला है कोयाली में पेट्रोलियम परिशकरण शाला ने अनेक प्रकार के पेट्रो रसायन उद्ध्योगों को कच्चा माल प्रदान किया है इस प्रदेश में उद्योगों का विविधी करण हो गया है सूती, रेश्मी और कृत्रिम वस्त्र उद्योग और पेट्रो रसायन उद्योग के अलावा इस प्रदेश के प्रमुक उद्योग है भारी और आथार भूत रसायन, मोटर, ट्रैक्टर, डीजल इंजिन, वस्त्र उद्पादन की मशीने, इंजीनरी, दवाएं, चीनी, दुग्द उद्पादन और खाद्ये परिश्करण अभी थोड़े समय पूर्व ही देश की सबसे बड़ी परिश्करण शाला ने जाम नगर में उद्पादन शुरू कर दिया है इस प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं एहमदाबाद, वडोदरा, भरूच, कोयली, आनन्द, खेडा, सुरेंद्र नगर, राजकोट, सूरत, वलसाड और जाम नगर छोटा नाकपूर प्रदेश ये प्रदेश जारखंड, उत्तरी उडिसा और पश्चे बंगाल में विस्त्रित है तथा अपने भारी धातु कर्मी उद्योगों के लिए विख्यात है इस प्रदेश के विकास का मुख्य कारण दामोदर घाटी में कोईले तथा जारखंड और उत्तरी उडिसा में धात्विक और अधात्विक खनीजों की खोज है कोईले, लोह आयस्क तथा अन्य खनीजों के पास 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 पाई जाने के कारण ही इस प्रदेश में भारी उद्योगों को लगाने में सुविधा हुई है जमशेदपुर, बनपुर कुल्टी, दुर्गापुर, वोकारो और रारुकेला में लोहे और इसपाद के पाँच बड़े एकी कृत कार खाने इसी प्रदेश में स्थित हैं उर्जा की आवशक्ता को पूरी करने के लिए प्रदेश में ही ताप बिजली खर और जल विद्यूत सयंत्र लगाए गए हैं इस प्रदेश के आसपास के सघन बसिक शेत्र से सस्तिक शमिक मिल जाते हैं इस प्रदेश के लिए हुगली और द्योगिक प्रदेश एक विशाल बाजार के रूप में काम करता है इस प्रदेश के प्रमुक उद्योग हैं भारी इंजिनेरी, मशीनी उपकरण, उर्वरक, सिमेंट, कागज, रेल के इंजिन और बिजली का भारी सामान राची, धनबाद, चाईबासा, सिंदरी, हजारिबाग, जमशेदपुर, बोकारो, राउरकेला, दुर्गापुर, आसनसोल और डालमिया नगर इस प्रदेश के प्रमुक उद्योगिक केंद्र हैं विशाखा पत्तनम, गुंटूर प्रदेश ये ओद्योगिक प्रदेश विशाखा पत्तनम जिले से लेकर दक्षिर में कुर्णूल और प्रकाशम जिलों तक विस्तृत हैं इस प्रदेश का ओद्योगिक विकास मुख्यताहा विशाखा पत्तनम और मचली पत्तनम के पत्तनों और इनके प्रिष्ट प्रदेश की सम्रित क्रिशी तथा खनीचों के विशाल भंडार पर आश्रित हैं गोदावरी द्रोणी के कोईला क्षित्र इस प्रदेश कोक शक्ति और उर्जा प्रदान करती हैं 1941 में विशाखा पत्तनम में जलियान निर्मान उद्योग लगाया गया था पेट्रोलियम परिश्करण शाला आयातित कच्चे तेल पर आधारित है तथा इसने अनेक पेट्रो रसायन उद्योगों को जन दिया है इस प्रदेश के प्रमुक उत्योग हैं चीनी, वरस्त्र, जूट, कागज, उर्वरक, सीमेंट, एलियूमेनियम और इंजिनेरी के हलकी सामान गुंटूर जिले में एक सीसा, जस्ता, प्रगलन सयंत्र भी चालू है विशाखा पत्तनम में इस्थित लोहे और स्पात का कारखाना बैला डिला के लोह आयस्क का उप्योग करता है इस प्रदेश के प्रमुक और द्योगिक केंद्र हैं विशाखा पत्तनम, विजैवाडा, विजैनगर, राजा मुंदरी, गुंटूर, एलुरू और कुर्नूल विगत वर्षों में इस प्रदेश में स्थित उद्योगों ने बाड़ी तेजी से प्रगती की है ये प्रदेश खनिच और शक्ती के स्रोतों से दूर स्थित हैं इसलिए यहां हलके और बाजारों मुख उद्योग लगाए गए हैं इस प्रदेश के मुखे उद्योग हैं इलक्ट्रोनिक्स, इंजिनिरी के हलके सामान और बिचली का सामान इनके अलावा बड़े पैमाने पर विकसित उद्योग हैं सूती, उनी, तथा कृत्रिम वस्त्र, हौजरी, चीनी, सिमेंट, मशीनी उपकरण, ट्रैक्टर, साइकिल, क्रिशिय उपकरण, रसायन और वनस्पती सौफ्ट्वेर उद्योग अभी नया-नया ही शुरू हुआ है इसके दक्षण में मथुरा आगरा और द्योगिक क्षित्र है, काच और चमडे का सामान इस प्रदेश की विशिष्चता है मथुरा में तेल परिशकरण शाला तथा पैट्रो रसायनों का संकुल है इस प्रदेश के प्रमुख और द्योगिक केंद्र हैं गुरगाउं, दिल्ली, शहादरा, फरिदाबाद, मेरट, मोदीनगर, घाजियाबाद, अमबाला, आगरा और मथुरा कोल्नम तिरुवनंध पुरम प्रदेश इस प्रदेश का विस्तार तिरुवनंध पुरम, कोल्नम, आलपुज्जा, अरनाकुलम और त्रिशुर जिलों में है रोपन क्रिशी और जल्विद्युत ने इस प्रदेश को ओध्योगिक आधार प्रदान किया है ये प्रदेश देश की खनिच पट्टी से दूर है अतहा यहां मुख्य रूप से क्रिशी उत्पादों के प्रसंस्करण से संबंधित और बाजारोन मुख हल्के उद्योग ही विकसित हुए हैं इस प्रदेश के मुख्य उद्योग हैं सूती वस्त्र, चीनी, रबड, माचिस, काच, रासायनिक उर्वरक और मचली आधारित उद्योग इनके अलावा खाद्य प्रसंसकरण, कागज, नारियल रेशे के उत्पाद, एलियूमेनियम और सिमेंट उद्योग भी उलेखनिये हैं कोची में तेल परिशकरण शाला ने इस प्रदेश के उद्योगों में एक नया आयाम जोड दिया है इस प्रदेश के प्रमुक आध्योगिक केंद्र हैं कोलम, तिरुवनंधपुरम, अलवाई, कोच्छी और अलपुज्जा क्या है हमारे चारों और? चारोर क्या है हमारे चारोर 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 अध्योगिक समूहन गुजरात अध्योगिक प्रदेश अभी आप सुन रहे थे ये वारता वाची का थी वंदिना रावत विशे संयोजक प्रोफेसर राम जन्म शर्मा, विशे संपादन आरपी मिश्र, आलेक, S.K. शर्मा, नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर, धुन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रसुती व चंदना अरिमर्दन